Hello viewers, welcome to my channel. Hope you are well. So हमारी आज की इस वीडियो की टॉपिक है class 11 की एक poem the voice of the rain, जिसे लिखा है वॉल्ट व्हिटमैन ने। अब ये वॉल्ट व्हिटमैन कौन है, चलिए उनके बारे में पहले जान लेते हैं। वॉल्ट व्हिटमैन एक अमेरिकन पोएट थे जिन्होंने लीव्स ऑफ ग्रास नाम की एक बहुत ही मशहूर, बहुत ही फेमस एक poem कलेक्शन लिखा था, जिससे कि ये जो poem है the voice of the rain, ये कविता लिया गया है। ठीक है, तो अब चलिए इस poem से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। ये poem पहली दफ़ा 1885 में, यानी कि 1885 में फर्स्ट टाइम इसे पब्लिश किया गया था एक पीरियडिकल्स में। ठीक है, उसका नाम था आउटिंग। आउटिंग नाम की जो पीरियडिकल निकलता था तब, तब उसमें पहली बार इसे पब्लिश किया गया था। ले, आ, लेकिन उसके बाद लीव्स ऑफ ग्रास जो poem कलेक्शन है, मैंने जिसका नाम अभी अभी जिक्र किया, उस poem कलेक्शन में ये poem को भी इंक्लूड किया गया था। ठीक है, बाद में। और अभी हम जानते हैं ये जो वॉइस ऑफ द रेन है, ये poem लीव्स ऑफ ग्रास से ही लिया गया है। तो अब चलिए इसकी जो टेक्निक है वो टेक्निक जान लेते हैं। इसे लिखा गया है फ्री वर्स टेक्निक में। ठीक है, फ्री वर्स यानी कि जिस टाइप की poem में किसी भी तरह का एक जो सेट मीटर होता है या फिर मान लीजिए राइम स्कीम होता है, वैसा नहीं इस्तेमाल किया जाता, और डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीटर्स या फिर राइम स्कीम उसमें हमें दिखने को मिलते हैं, तो उसे ही हम कहते हैं फ्री वर्स टेक्निक। ठीक है, तो इस ये जो poem है ये एक ट्वेल्व लाइंस का poem है जिस पर हम फ्री वर्स टेक्निक का इस्तेमाल देख सकते हैं। तो चलिए अब लाइन बाय लाइन एनालिसिस शुरू करते हैं। एंड हु आर्ट दाउ, तुम कौन हो? ये जो क्वेश्चन है ये कौन पूछ रहा है? सेड I, यानी कि जो पोइटिक पर्सना है वो पूछ रहे हैं कि तुम कौन हो। किसे पूछ रहे हैं? To the soft falling shower, यानी कि वो रेन से, यानी कि हमारा पोएट या फिर कह सकते हैं पोएटिक पर्सना, वो बारिश से पूछ रहे हैं कि तुम कौन हो। Which strange to tell give me an answer, और यहाँ पर मुझे बताने में बहुत ही हैरानी हो रही है कि उसने मुझे जवाब दिया। इस ये जो मैंने क्वेश्चन की कि तुम कौन हो, तो उसने इसका जवाब दिया एज ही हैड ट्रांसलेटेड, और मैं आप लोगों के लिए वो जो आंसर दिया उसको मैं ट्रांसलेट कर रहा हूँ। I am the poem of earth, तो वो जो बरसात गिर रही थी उसने कहा कि मैं हूँ poem ऑफ अर्थ, दुनिया की कविता। Said the voice of rain, वो जो रेन की जो वॉइस है, रेन की जो आवाज़ है, उसने कहा कि मैं हूँ दुनिया की कविता। Eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea, यानी कि मैं इटर्नली, कंटिन्यूअली, सनातन काल से आ, मुझे तुम छू नहीं सकते, क्योंकि ये तो वाटर वेपर है, हमें पता ही है। ये क्या करता है, ज़मीन से और बॉटमलेस सी यानी कि जो डीप ओशियन से उससे निकलकर आसमान की तरफ भागने लगते हैं। अपवर्ड टू हेवन, और वो चले जाते हैं कहाँ की तरफ, आ, आसमान की तरफ। वेंस, जहाँ पर वेगली फॉर्म्ड, वहाँ पर वो क्या होता है, कॉन्डेंस होता है, क्योंकि हमें जो प्रोसेस है रेन का, वो प्रोसेस हम सभी को पता है, बचपन से ही हम जानते आ रहे हैं कि जब वाटर वेपर ऊपर जाते हैं तो वहाँ पर बहुत ठंड होती है और वहाँ पर जाकर वो कंडेंस होकर एक वेगली क्लाउड का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। ऑल टुगेदर चेंज्ड, और वहाँ पर जाकर वो कम्प्लीटली चेंज हो जाता है क्योंकि वो जो वाटर वेपर है वो वहाँ पर जाकर छोटे छोटे जो ड्रॉपलेट्स होते हैं वो बन जाते हैं। एंड येट द सेम, लेकिन फिर भी डिफरेंट होने के बाद भी वो सेम ही रहता है। क्यों सेम रहता है? क्योंकि है तो वो पानी ही। अब वाटर वेपर ले लो या फिर ड्रॉपलेट्स ले लो, सभी तो होते हैं पानी ही। I descend to lave the droughts, atomies, dust layers of the globe. और मैं क्या करता हूँ, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है यानी कि ग्रेविटी के वजह से मैं बारिश के रूप में नीचे आ जाता हूँ। टू लेव द ड्राउट्स यानी कि जो सूखापन है, दुनिया की जो सूखापन है उसे मिटाने के लिए, उसे कंप्लीटली इरेज कर देने के लिए। एटोमीज़, एटोमीज़ यानी कि जो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं छोटे छोटे, वो जो एटोमीज़ है और डस्ट लेयर है, दुनिया के ऊपर जो धूल का जो परत हो चुका होता है उसे हटाने के लिए मैं दुनिया के ऊपर बारिश के रूप में गिर पड़ता हूँ, ठीक है। And all that in them without me were seeds only, latent unborn. अगर मैं दुनिया पर नहीं गिरा तो क्या होगा, ये जो सीड्स है यानी कि ये जो बीज है उससे कभी भी अंकुर नहीं निकलेगा, उससे कभी भी पौधा नहीं निकलेगा, क्योंकि मेरे वजह से ही सीड्स से सीडलिंग्स निकलते हैं, ठीक है। छोटा छोटा जो पौधा होता है वो निकलता है। अगर बारिश ही ना हो तो बीज से कैसे पौधा निकलेगी, तो वो लैटेंट और अनबॉर्न ही रह जाएंगे। And forever by day and night I give back life to my own origin. और इसी प्रोसेस में एक और प्रोसेस भी जुड़ा हुआ होता है कि मेरी जो ओरिजिन है, मेरी जो सोर्स है, तो मैं उसे भी भरता रहता हूँ, क्योंकि हमें पता ही है ये जो साइकिल है, ये जो वाटर साइकिल है, ये कंटिन्यूअसली चलता ही रहता है, चलता ही रहता है, ठीक है। And make pure and beautify it. And all together what do I do, मैं इसको प्योर करता हूँ और ब्यूटीफाई करता हूँ, क्योंकि हमें पता ही है जब बारिश हो जाता है सब कुछ क्लियर सा दिखता है, एकदम ग्रीन ग्रीन दिखता है, एकदम हरियाली ही हरियाली होती है, हमें बहुत ही सुंदर दिखने लगता है सब कुछ। For song issuing from its birthplace after fulfilment wondering, raked or unraked, duly with love returns. यहाँ पर हमें एक बहुत ही अच्छा कंपैरिजन दिखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर ये जो वॉइस ऑफ रेन है इसके साथ एक सॉन्ग को तुलना किया जा रहा है, कंपेयर किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि ये जो सॉन्ग है ये इसकी जन्म के बाद ही क्या होता है, लोगों में फिरता रहता है और उन लोगों को एक फुलफिलमेंट देता है। लोग उसे सुनकर बहुत ही अच्छा महसूस करते हैं और उसके लिए प्यार बरसाते हैं।
तो ये जब लौट कर मेरी तरफ वापस आते हैं तो सिर्फ अकेला नहीं होता।
चाहे लोग उसे रिकॉग्नाइज़ करें या फिर ना करें, लेकिन लोगों का जो प्यार होता है वो प्यार उस गाने के साथ मेरी तरफ वापस आ जाता है, ठीक है। तो यहीं पर ये poem ख़त्म होता है।
Hope this will be of help. If you like this video, give it a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. Thank you.